अस्सलाम वालेकुम, गुड मॉर्निंग। आप सबका मेरे चैनल पर वापस से स्वागत है। तो गोल्ड तकरीबन 2033 डॉलर के आसपास चल रहा है। कल गोल्ड ने तकरीबन 2048 डॉलर तक के हाइस बनाए। 48 डॉलर के बाद लोस भी बनाए तकरीबन 2028-29 के आसपास। अभी 2033-34 डॉलर के आसपास चल रहा है। सुबह ऑस्ट्रेलिया के सीपीआई आंकड़े आए थे। सीपीआई आंकड़ों में एक अच्छी गिरावट देखने को मिली, बट अभी भी सीपीआई जो है इनकी काफ़ी बढ़ी हुई है, तो थोड़ा सा ख्याल रखिएगा। चाइना के मैन्युफैक्चरिंग और नॉन मैन्युफैक्चरिंग नंबर आए, दोनों फ्लैट थे। जापान का इंडस्ट्रियल प्रोडक्शन थोड़ा सा बढ़ा हुआ था। तो ये थे सुबह जो अभी हमारा डेटा आया, अर्ली मॉर्निंग डेटा आया, जिसकी वजह से थोड़ी सी मार्केट में तेज़ी या मंदी जो भी है, आप कौन सा पेयर देख रहे हैं डिपेंड करता है। शाम को जो है पौने सात बजे एडवांस नॉन फार्म पेरोल का डेटा है। ध्यान रखिएगा ये एडवांस पेरोल है, ना कि नॉन फार्म पेरोल एक्चुअल वाला। Non farm payroll actual number जो आएंगे वो फ्राइडे को आएंगे। उसके बाद सात बजे एम्प्लॉयमेंट कॉस्ट इंडेक्स है क्वार्टरली यूएस का। <clears throat> सवा आठ बजे शिकागो पीएमआई है और नौ बजे क्रूड ऑयल की इन्वेंट्रीज है। तो ये मेजर डेटा है आज के। इसके बाद रात को लेट नाइट को फेडरल रिजर्व की प्रेस कॉन्फ्रेंस भी है। प्रेस कॉन्फ्रेंस का जो भी अपडेट है वो मैं आपको कल सुबह के वीडियो में बता दूंगा, तो मेक श्योर आपने चैनल सब्सक्राइब करके रखा है ताकि आपको रोज़ की नोटिफिकेशन आ जाए। और कल का जो इम्पोर्टेंट फेडरल रिजर्व का ब्रीफ होगा उसका भी आपको कल ही देखने को मिलेगा वीडियो के अंदर। अभी फ़िलहाल 2033 2034 डॉलर के आसपास चल रहा है। गोल्ड काफ़ी ज़्यादा मूव कर रहा है, आप एंटिसिपेट कर रहा है जो आज शाम को होने वाला है, आज रात को जो होने वाला है, gold trying to anticipate that. तो चलिए रेजिस्टेंस और सपोर्ट गोल्ड प्राइसेस का क्या है आज का इंट्राडे का देख लेते हैं। बाकी अगर शाम तक जो डेटा आएगा पौने सात बजे, उसके बाद अगर कुछ मूवमेंट होता है तो ऑफ कोर्स लेवल रिवाइज होंगे, तो level revise level market commentary में देखे जा सकते हैं। एमसीएक्स के भी लेवल्स मार्केट कमेंट्री में आते हैं सुबह को। मार्केट कमेंट्री दो जगह आप देख सकते हो, एक ज्वाइन का बटन दबा के यूट्यूब पे, वहाँ पे एमसीएक्स लेवल्स नहीं आते हैं। व्हाट्सएप पे जो मार्केट कमेंट्री है सिर्फ और सिर्फ उसमें ही एमसीएक्स लेवल्स आते हैं। एमसीएक्स की व्हाट्सएप कमेंट्री मेरी टीम का व्हाट्सएप नंबर डिस्क्रिप्शन में है, उनसे जानकारी ले सकते हैं। सपोर्ट है आज का 2020 का, रेजिस्टेंस है आज का 2048 का। ट्रेंड इसका इंटरेस्टिंगली अभी भी पॉजिटिव बना हुआ है, तो रखिएगा ख्याल। चांदी पे आते हैं। यह है चांदी, तेईस तीस तक के हाइस बनाए थे चांदी ने कल, उसके बाद ज़बरदस्त बाईस नब्बे तक के लोज भी बनाए हैं। यही रेंज है सिल्वर की, बाईस नब्बे और तेईस तीस। मार्केट आज क्रूशल रहेगा बिकॉज सारा का सारा जो फोकस है वो फेडरल रिजर्व की प्रेस कॉन्फ्रेंस पे ही है। तो प्लीज़ ध्यान रखिएगा, कोई भी अगर आप पोजीशन ले रहे हैं तो मेक श्योर आपके पास स्ट्रिक्ट स्टॉप लॉस है। अगर स्टॉप लॉस नहीं है तो प्लीज़ पोजीशन ना लें, ज़्यादा बेहतर रहेगा। आज का सपोर्ट है बाईस नब्बे का, रेजिस्टेंस है आज का तेईस तीस का। ट्रेंड आज का पॉजिटिव है सिल्वर का भी और गोल्ड का भी, तो रखिएगा ख्याल। क्रूड ऑयल पे आते हैं। यह है क्रूड ऑयल, कल तकरीबन पचहत्तर अस्सी तक का लो बनाया, पचहत्तर पैंसठ का हमारा टारगेट था। ये दूसरी या तीसरी बार इस महीने ऐसा हुआ है कि पाँच दस पिप्स से थोड़ा हमारा टारगेट क्रूड ऑयल के अंदर मिस हुआ है। दूसरी या तीसरी बार क्रूड ऑयल के अंदर इस महीने ऐसा हो चुका है। <laughs> सतहत्तर पचास के आसपास चल रहा है। आज का रेजिस्टेंस और आज का क्रूड ऑयल में सपोर्ट क्या है देख लेते हैं। आज का सपोर्ट है छिहत्तर पचास का, रेजिस्टेंस है आज का अठहत्तर अस्सी का। ट्रेंड इसका फ़िलहाल पॉजिटिव है। कल नेगेटिव जोन में गया था और नीचे आ ही गया था बस, फिर उसके बाद अच्छी एक अच्छी रिकवरी किया, ज़बरदस्त रिकवरी दिखाई। ऐसा लगा कि क्रूड ऑयल को किसी ने करंट लगा दिया और ऊपर भाग गया और हमारा स्टॉप लॉस हिट हो गया। यूरो पे आते हैं। यह है यूरो, यह है कल के यूरो के लेवल्स। 855 का कल हमारा रेजिस्टेंस था, 857 तक के हाइज बने। कोई भी बॉडी नहीं बनी 855 के ऊपर। सारी बॉडीज जो यहाँ पे देख सकते हो 850 तक की ही हैं। 855 के ऊपर कोई भी बॉडी नहीं बनी, सिर्फ स्पाइक्स आए और 850 से ही मार्केट नीचे आ गया है। अभी 818 के आसपास चल रहा है। आज का रेजिस्टेंस जो है वो सेम ही है, सपोर्ट में ज़रूर एक चेंज आएगा। 770 का आज का सपोर्ट है, 770 के नीचे जाके अगर सस्टेन करता है तो 720 तक जा सकता है। एक बात ध्यान रखिएगा, डॉलर इंडेक्स में और यूरो में काफ़ी मूवमेंट हो सकता है जब फेड अपना डिसीजन अनाउंसमेंट होगा उनका, और उसके बाद जो प्रेस कॉन्फ्रेंस होगी उसके बाद ज़्यादा मूवमेंट आ, आता है। हमेशा जो है फेड का जो इवेंट होता है उसमें सबसे ज़्यादा मूवमेंट जो आता है वो प्रेस कॉन्फ्रेंस में आता है, ना कि डिसीजन पे कि रेट बढ़ रहा है कि घट रहा है। चलिए अब आते हैं ब्रिटिश पाउंड पे।
2720 का कल रेजिस्टेंस था हमारा, 2700 तक गया और अभी 2675 के आसपास चल रहा है। आज का रेजिस्टेंस सपोर्ट देखते हैं। 2640 आज का सपोर्ट है, 2640 के नीचे 2600 तक जा सकता है। रेजिस्टेंस है आज का 2710 का। ट्रेंड इसका अभी भी फ्लैट बना हुआ है, 2710 के ऊपर 2750 तक जा सकता है। अब आते हैं बिटकॉइन पे, जो कि चल रही है 42,900। कल के लेवल्स हैं ये, आज का सपोर्ट चेंज हो जाएगा। 41,750 का सपोर्ट है आज का। 44,250 का रेजिस्टेंस अभी भी बरकरार है। कल इसने हाई बनाया तकरीबन 43,850 तक का। 41,750 के नीचे बिटकॉइन जो है वीक जोन में जा सकती है और फिर 41,000 और 40,000 तक जा सकती है। 44,250 के ऊपर 45,000 तक जा सकती है। अथेरियम पे आते हैं। 2240 का कल का सपोर्ट था हमारा, 2370 का रेजिस्टेंस था। 2370 के ऊपर बॉडी बन चुकी है। अनफॉर्चुनेटली इसने कुछ सस्टेन नहीं किया एथेरियम ने। आज का सपोर्ट है 2270 का, रेजिस्टेंस है आज का 2390 का। ट्रेंड इसका पॉजिटिव है तो रखिएगा ख्याल। बाकी ब्रेकिंग न्यूज़ और डेटा का अपडेट मैं टेलीग्राम और Twitter पे दे देता हूँ, दोनों का लिंक डिस्क्रिप्शन में है। पेड सिग्नल्स की जानकारी मेरी वेबसाइट पे अवेलेबल है, लिंक डिस्क्रिप्शन में है। मेरी टीम का व्हाट्सएप नंबर भी डिस्क्रिप्शन में अवेलेबल है। अब मिलेंगे कल के वीडियो में, तब तक के लिए टेक केयर, बाय बाय।